हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम प्रियंका है और स्वागत है आपका मेरे channel cook and blog with Priyanka Sinha में। आज हम बनाएंगे कदीमा के पत्ते की सब्जी, थोड़ा अलग तरीके से सरसों वाली ग्रेवी में बनाएंगे। बहुत टेस्टी ये बनके तैयार होता है। एक बार देखिएगा वीडियो को लास्ट तक, ये रेसिपी आपको बहुत पसंद आएगी। तो चलिए बनाते हैं कदीमा के पत्ते की सरसों की ग्रेवी वाली सब्जी। सबसे पहले यहाँ पे हम कदीमा के पत्ते ले लिए हैं, इसे अच्छे से साफ़ कर लिए हैं। इसके पीछे एक डंडी रहता है, उसे हटा दीजिएगा अगर ज़्यादा मोटा डंडी है तो। और इसे हम धो लिए हैं, साफ़ कर चुके हैं। एक परात लेंगे, इसमें डालेंगे 4 चम्मच बेसन। तो ज़्यादा बड़ा चम्मच नहीं है, ये छोटा वाला चम्मच ही है। और मसाले ऐड कर लेंगे, 1 चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, 1 चम्मच हल्दी पाउडर और 1 चम्मच धनिया पाउडर। तो ये धनिया पाउडर डाल लिए हम। नमक डाल लेंगे थोड़ा सा और थोड़ा थोड़ा सा पानी डाल के इसे हम मिक्स करेंगे। एक बार में ज़्यादा पानी नहीं डालिएगा, थोड़ा थोड़ा 2-3 चम्मच पानी डालेंगे, इसे मिलाएंगे। ऐसे करके हमें एक गाढ़ा सा घोल बनाना है। तो आप देख सकते हैं कैसे हम थोड़ा थोड़ा सा पानी डाले हैं और यहाँ पे ये घोल बनके तैयार है। तो अब हम इसमें कदीमा के पत्ते को डालेंगे, थोड़ा थोड़ा सा पत्ता डालेंगे और इसे मिलाते जाएंगे। पूरे पत्ते को हम इसमें रख के मिलाएंगे, पर एक बार में पूरा पत्ता नहीं रखेंगे, थोड़ा थोड़ा सा पत्ता रखते जाइएगा और उसे मिलाते जाइएगा। मिलाते मिलाते ये पत्ता ना सॉफ्ट जैसा हो जाता है, आप देख सकते हैं। पर इसे थोड़ी देर के लिए हम छोड़ देंगे ताकि ये और ज़्यादा सॉफ्ट हो जाए, तो हम इसे आसानी से फोल्ड कर पाएंगे। ये अच्छे से मिक्स हो गया है तो इसे हम साइड में रख दिए हैं। और जब तक पत्ते सॉफ्ट होंगे तब तक हम एक मसाला बना लेंगे। इसके लिए ढेर सारा लहसुन लिए हैं और 3 चम्मच पीला सरसों लिए हैं। ग्रेवी आपको जैसा गाढ़ा पतला चाहिए उस हिसाब से सरसों ले लीजिए, पीला सरसों लीजिएगा। और यहाँ पे 2 साबुत लाल मिर्ची भी लिए हैं, तीनों को अच्छे से पीस लेंगे, महीन पेस्ट बना लेंगे। और साग हमारा अच्छे से सॉफ्ट हो गया है, आप देख सकते हैं। अब हम इसे फोल्ड कर लेंगे। तो अगर पत्ता बड़ा है तो एक पत्ते को भी आप फोल्ड कर सकते हैं और अगर छोटा है तो 2-3 को एक साथ रख के फोल्ड कर लीजिए। आप देख सकते हैं कैसे हम फोल्ड किए हैं। पूरे साग को ऐसे ही फोल्ड कर लेंगे तो इसे फ्राई करने में आसानी होगी। तो आपको जैसे भी आसान लगता है वैसे आप फोल्ड कर सकते हैं, बड़ा छोटा अपने पसंद से। पूरे पत्ते को हम यहाँ पे फोल्ड कर लिए हैं और अब हम इसे फ्राई करेंगे। तो पैन में तेल चढ़ाए हैं, हम यहाँ पे सरसों तेल लिए हैं, आप कोई भी तेल ले सकते हैं। साग वैसे सरसों तेल में बहुत टेस्टी बनता है, आप ट्राई कर सकते हैं। तेल गरम हो जाएगा तो इसमें साग डाल लेंगे, जितने पत्ते आएंगे उतना डाल लीजिए और इसे अच्छे से पलटते हुए इसके साइड को चेंज करते हुए हम फ्राई करेंगे।
गैस का फ्लेम स्लो टू मीडियम रखिएगा, हाई नहीं रखिएगा, नहीं तो ये अंदर तक नहीं पकेगा, कच्चा रह जाएगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत अच्छा कलर आ गया। इसे अच्छे से पलटते हुए हम दोनों साइड सेक लिए हैं और ये तैयार है। इसे निकाल लेते हैं। पहला बैच मेरा तैयार हो गया है। आप इसे सॉस चटनी के साथ ऐसे भी खाएंगे तो बहुत टेस्टी लगता है ये कदीमा के पत्ते के पकौड़े। तो यहाँ पे पहला बैच तैयार हो गया है। बाकी जो बचे हुए पत्ते हैं ना, उसे भी हम ऐसे ही फ्राई कर लेंगे। और यहाँ पे पूरे पत्ते को हम फ्राई कर लिए हैं और अब ग्रेवी बनाएंगे। तो सेम पैन में थोड़ा सा तेल और डाले हैं। 1 चम्मच यहाँ पे हम पंचफोरन डालेंगे। अगर आप पंचफोरन नहीं पसंद करते हैं तो काला सरसों और जीरा मिक्स करके डाल सकते हैं। थोड़ा सा हींग भी डाल लिए हैं। इसे थोड़ी देर भून लेंगे और अब हम इसमें डालेंगे प्याज। तो एक मीडियम साइज के प्याज को महीन चॉप करके डालेंगे और इसे भून लेंगे। प्याज का कलर चेंज हो जाए, ये हल्का सा सॉफ्ट हो जाए, तब तक इसे भून लीजिए। यहाँ पे प्याज हमारा भुना गया है, आप देख सकते हैं प्याज का कलर चेंज हो गया है। तो अब हम इसमें मसाले ऐड कर लेंगे। 1 चम्मच लाल मिर्ची पाउडर डालेंगे, 1 चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे। तीखा आप अपने पसंद से ले लीजिएगा। इसे कुछ सेकंड के लिए हम भून लेंगे और इसके बाद इसमें डालेंगे पीला सरसों, लहसुन और लाल मिर्ची का जो पेस्ट बनाए हैं। तो इसे अच्छे से महीन करके ज़रूर पीसिएगा। पूरे पेस्ट को यहाँ पे डाल लेंगे, इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। यहीं पे हम इसमें टमाटर भी ऐड कर लेंगे, साथ में भून लेंगे। तो यहाँ पे 2 मीडियम साइज के टमाटर को हम कद्दूकस करके डाल रहे हैं। आप चाहे तो महीन चॉप करके या फिर पीस के भी डाल सकते हैं। और नमक भी डाल लेंगे यहीं पे, टेस्ट के अनुसार आप नमक डाल लीजिए। और अब अच्छे से हमें मसाले को भुनना है। तो यहाँ पे मसाले को हम भून लेंगे अच्छे से, जब तक मसाले से तेल अलग ना दिखने लगे। और यहाँ पे आप देख सकते हैं मसाले से तेल अलग दिखने लगा है, मसाला हमारा अच्छे से भुना गया है। कसूरी मेथी थोड़ा सा ऐड कर लेंगे, बिल्कुल ऑप्शनल है ये। और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मसाला हमारा भुना गया है। अब इसमें पानी ऐड कर लेंगे। तो आपको जैसा ग्रेवी चाहिए, गाढ़ा पतला, उस हिसाब से पानी डाल लीजिए। साग को थोड़ी देर हमें पकाना भी है तो पानी थोड़ा सा ज़्यादा डालिएगा। तो यहाँ पे हम 1.5 गिलास भर के पानी डाल रहे हैं। 1 गिलास डाल लिए हैं। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे, थोड़ा सा पानी और ऐड करेंगे। इसे अच्छे से मिला के थोड़ा सा पानी और डाल लिए हैं और कवर कर देंगे। और जब तक इसमें उबाल ना आ जाए तब तक इसे पकाइए ढक के। यहाँ पे आप देख सकते हैं ग्रेवी में अच्छे से उबाल आ गया है, ग्रेवी पक गया है। तो अब इसमें साग ऐड कर लेंगे। साग डालने के बाद भी हमें इसे पकाना है। तो पूरे साग को डाल लेंगे और ढक के इसे 4 से 5 minute slow to medium gas पे पकाएंगे। साग पहले से भी पका हुआ है तो ग्रेवी गाढ़ी हो जाए और साग के अंदर तक ग्रेवी आ जाए तब तक आप इसे पका लीजिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं ग्रेवी बहुत अच्छे से गाढ़ी हो गई है। 5 मिनट हम इसे ढक के पका लिए हैं। साग बनके तैयार है पूरी तरह से। गैस को बंद कर सकते हैं आप। यहाँ पे ग्रेवी पतला गाढ़ा आप अपने पसंद से बना लीजिए।
तो गैस को बंद कर दिए हैं और इसमें डाले हैं धनिया का पत्ता। इसे मिक्स करेंगे और थोड़ी देर के लिए कवर कर देंगे ताकि ये हल्का सा ठंडा हो जाए। हल्का सा ठंडा होने के बाद ये ग्रेवी और गाढ़ी हो जाएगी, तो आप अपने हिसाब से ग्रेवी रखिएगा। तो इसे हम कवर कर देते हैं थोड़ी देर के लिए। इसके बाद इसे सर्व करेंगे। बहुत टेस्टी ये कदीमा के पत्ते की सब्जी बनके तैयार होता है। एक बार बनाइएगा, यकीन है हमें ये रेसिपी आपको बहुत पसंद आएगी। बहुत टेस्टी ये बनके तैयार होता है। हम यहाँ पे सरसों वाली ग्रेवी में बनाए हैं, वैसे आप इसे किसी भी ग्रेवी में बना सकते हैं। बनाना भी आसान है, बहुत जल्दी बन भी जाता है। तो एक बार बनाइएगा और हमें बताइएगा कि कैसा लगा मेरा ये रेसिपी। अगर मेरा रेसिपी आपको अच्छा लगता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल का बटन भी प्रेस कर लीजिए ताकि मेरा हर वीडियो आपके पास पहुंच सके।
और वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। Thank you. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक और अच्छी सी रेसिपी के साथ।